नमस्कार, आज मैं चूरा और बॉयल किया हुआ आलू से बहुत ही सिंपल और tasty नाश्ता बनाने जा रही हूँ। इतना tasty कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। गारंटी है कि आप समोसा खाना भूल जाएंगे। सबसे पहले चूरा को एक बड़ा बाउल में डाल देते हैं और इसे दो तीन बार पानी से अच्छी तरह से धो लेते हैं। अच्छी तरह से धोने के बाद अब इसमें हम थोड़ा सा पानी को डाल देते हैं और इसे हम चूरा को मुलायम होने तक दो तीन मिनट तक इसी तरह से छोड़ देते हैं। इधर आलू को अच्छी तरह से मैश कर लेते हैं, जिससे कि आलू में एकदम गुठली न रहे। आलू भी अच्छी तरह से मैश हो गया है और चूरा भी फूल करके तैयार हो गया है। देखिए अच्छी तरह से मैश हो जा रहा है। अब इसे हम आलू में डाल देते हैं। साथ में इसमें एक छोटा सा प्याज है, उसे बहुत बारीक काटे हैं, उसे डाल देते हैं। एक हरी मिर्च है, उसे भी हम बारीक काटे हैं, उसे डाल देते हैं। आधा इंच अदरक का टुकड़ा है, उसे क्रश किए हैं, उसे डाल देते हैं। आप चाहें तो इसमें शिमला मिर्च, मटर, गाजर ये सब भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा कसूरी मेथी है, कसूरी मेथी की जगह आप हरी धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक, नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। साथ में एक बड़ा चम्मच Schezwan Sause है, Schezwan Sause के जगह पे आप Tomato sauce भी डाल सकते हैं। इससे नाश्ता का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और इन सभी चीज़ों को हाथ की सहायता से अच्छी तरह से मिला लेते हैं, जिससे कि आलू और प्याज, हरी मिर्च सब अच्छी तरह से मिल जाए। अच्छी तरह से इस तरह से मिला दिए हैं। और इधर हम दो बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर लिए हैं, इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और पानी डाल करके इसका हम एक घोल तैयार कर लेते हैं। कॉर्नफ्लोर को घोल दिए हैं, इतना ही पतला घोल को रखना है। कॉर्नफ्लोर की जगह पे आप मैदा का भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें से एक लोई को निकालते हैं और इसका हम इस तरह का शेप दे देते हैं। इस तरह इसका शेप को बना लिए हैं। अब इसे हम कॉर्नफ्लोर में डाल देते हैं। और इधर हम sewai को बहुत बारीक तोड़ लिए हैं। sewai की जगह पे आप bread crumbs भी ले सकते हैं। और इसमें हम चारों तरफ से इसे अच्छी तरह से लपेट लेते हैं।
इसी तरह से बाकी सभी को भी बना करके तैयार कर लेते हैं। इस तरह से सभी को बना करके तैयार कर लिए हैं। इधर गैस ऑन करके कढ़ाई को चढ़ा दिए हैं और कढ़ाई में तेल को डाल दिए हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें हम एक एक नाश्ता को डालते जा रहे हैं और गैस का फ्लेम को अभी हम मीडियम पे कर देते हैं। अब इसे हम थोड़ा सा हिला देते हैं और चारों तरफ से अच्छी तरह से लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेते हैं। इस तरह से चारों तरफ से अच्छी तरह से तला गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और बाकी जो बचा है उसे भी हम इसी तरह से तल लेते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। घर का खाना खाइए और हेल्दी रहिए। धन्यवाद।